नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग सफ़ेद दाग का जो इलाज है वो कैसे करें। घरेलू नुस्खा जो आप लोग अपने घर पे बना सकते हैं कुछ सामग्रियां लाकर। ये मेरा एंड्रॉयड ऐप है जो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, आयुर्ज्ञान इसका नाम है। यहाँ पे वो हर वीडियो मिलेगा जो मेरे चैनल के अंदर है। तो आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल से मेरे हर वो वीडियो देख सकते हैं जिसके आप लोगों को ज़रूरत है। अच्छा लगे वीडियो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। अभी आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल में ये आयुर्ज्ञान जो ऐप है वो डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हम अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। आज हमारा टॉपिक है कि एक ऐसा घरेलू नुस्खा तैयार किया जाए जो आपके सफ़ेद दाग की जो समस्या है उसको हटा सके। ये सफ़ेद दाग की जो समस्या है वो बाहरी रूप से तो फैलती फैलती है, लेकिन कई जो खाद्य पदार्थ हैं उनको भी बंद करवा देती है। जैसे देखिए ये महिलाएं हैं, ये महिला जो है जिनको सफ़ेद दाग की जो समस्या है, हम लोग ने निरीक्षण किया है और हम लोग ने एक औषधि बनाई है इनके लिए, सफ़ेद दाग की समस्या के लिए। इसको बोलते हैं बावची या बागुची भी बोल सकते हैं। इसको बोलते हैं माल बागुची या बाउची। ये देखो काले छोटे दाने से हैं, बीज से हैं इनके। इनको जो है वो सफ़ेद दाग की समस्या के लिए प्राय उपयोग में लिया जाता है। इनका उपयोग जो है आयुर्वेद में पेट दर्द के लिए भी लिया जाता है, जिनको पेट दर्द से समस्याएं होती हैं उनके लिए भी लिया जाता है। तो ये जो बाउची है वो ब्लड में जाकर जो सर्कुलेशन त्वचा का होता है, जिसको अपन विटामिन ई बोलते हैं कि त्वचा की जो केयर है करना, बीटा कैरोटीन जो बोलते हैं त्वचा की देखभाल करना, उन पर नियंत्रित करती है। और ये नीम के पत्ते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि नीम जो है वो प्राय किसके लिए काम में लिया जाता है कि खुजली ना चले त्वचा के ऊपर। ये सभी, इन सभी बीमारियों से बचने के लिए नीम जो है प्राय काम में लिया जाता है कि खुजली है, दाद है, जो हम लोग काम में लेते हैं। तो दवाई को बनाने के लिए सबसे पहले नीम के पत्तों को बारीकी से पीस लें, उसका चूर्ण बना लें। ये चूर्ण जो है वो आप लोगों को बहुत ही फायदेमंद होता है अगर आप लोग ऐसे ही नीम की पत्तियों को भी खाते हैं तो।
दूसरी बात करता हूँ मैं बागुची की, कि इसमें बागुची मिला लें। ये माल बाउची है, आप लोगों को पंसारी की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। नॉर्मल दुकान पे तो आप लोगों को नहीं मिलेगी, पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले नीम के पत्तों को आप लोग पत्थर पर पीस लें, कूट लें उसको। देखिए उसके बाद में उसका पेस्ट जो है वो ऐसा हो जाएगा। नीम के पत्तों का जो सूखा हुआ आप लोग यूज़ में ले सकते हैं। उसके बाद में इसमें माल बाउची जो है एक हथेली पर रख लें। तकरीबन पाँच ग्राम से दस ग्राम जो है आप लोग उसको उसमें डाल सकते हैं। दस बारह पत्तों के अंदर दस जो दस ग्राम माल बाउची है उसको डालें और इसको सुबह शाम आप लोगों को खाना है। और साथ ही साथ आप लोगों को इसको अपने जहाँ पर आप लोगों के सफ़ेद दाग है वहाँ पर इस चीज़ को रगड़ना भी है। ध्यान रखिए, मैं दो चीज़ें आप लोगों को बता रहा हूँ। सुबह शाम इसकी आपको फांकी भी लेनी है, पानी के साथ आप लोग इसको ले सकते हैं। सफ़ेद दाग में आप लोगों को खट्टा पूरा का पूरा ही छोड़ना है, ना तो आप लोगों को नींबू काम में लेना है, ना आप लोगों को खटाई काम में लेनी है। जितना भी खटास आप लोग खाते हैं वो पूरा का पूरा छोड़ दें, उबला हुआ खाना खाएं। तोरू की जो सब्जी है, तुरई जिसे हम लोग बोलते हैं, उसको आप लोगों को खाना। देखिए जहाँ पर आप लोगों के सफ़ेद दाग उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर उसको ऐसे आप लोगों को लगाना है। सुबह शाम आप लोग इसको लगाइए ऐसे, और सुबह शाम आप लोगों को ये खाना भी है। तो मैंने दो चीज़ें आप लोगों को बता दी है, सुबह शाम आप लोगों को खाना भी है और सुबह शाम आप लोगों को ऐसे इसको रब भी करना है, लगाना भी है। अब मैं बात करता हूँ परहेज की, तो आप लोगों को खट्टा जो है वो त्यागना ही है, पूरा का पूरा त्यागना है। तुरई की जो सब्जी है आप लोगों को अधिक से अधिक काम में लेनी है, तोरू की जैसी सब्जी, और वो भी आप लोगों को उबाल कर काम में लेनी है। उसमें नमक जो है वो सेंधा नमक डाल सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों। मेरा यह वीडियो जो है वो सौ अभद्र वीडियो से बेहतर है। अपने मित्रों और रिश्तेदारों को सूचित करें ताकि ये इन बीमारियों से बच सके, ऐसी भयंकर वाली बीमारी से बच सके। कृपया इसको शेयर करना न भूलें। शेयर का जो बटन होता है, जैसे आप लोग इसको स्क्रॉल करेंगे तो आप लोगों को नीचे मिल जाएगा। इसमें आप लोग फेसबुक पर आप लोग अपनी प्रोफाइल पर शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को, ट्विटर पे कर सकते हैं, गूगल प्लस पे कर सकते हैं, ताकि किसी न किसी का भला हो सके। तो आप लोग इसको शेयर करना ना भूलें। शेयर के बटन आप लोगों के वीडियो के नीचे ही है।